शराब की दुकान को चार बदमाशों ने लूटा, दस हजार की लूट की वारदात को अंजाम, सेल्समैन के साथ की मारपीट। shivpuri जिले के पिछोर कस्बे में शराब की दुकान पर चार बदमाशों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया है। बदमाशों ने कट्टे का भय दिखाकर दस हजार के रुपए की लूट की वारदात को अंजाम दिया है। बदमाश इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने इस दुकान के सेल्समैन के साथ मारपीट करते हुए शराब की बोतलों को भी अपने साथ ले गए। पिछोर थाना पुलिस ने चार बदमाशों के खिलाफ लूट की धाराओं में मामला पंजीकृत किया है। मुरैना जिले के जौरा के रहने वाले शराब की दुकान के सेल्समैन पीयूष पुत्र सुभाष शिवहरे उन्नीस वर्षीय ने बताया कि वह शिवहरे शराब ठेकेदार की पिछोर कस्बे की नरिया मोहल्ला की शराब की दुकान पर लवप्रीत के साथ बैठा हुआ था। तभी रात करीब आठ बजे शराब की दुकान पर चिरोना गांव का रहने वाला कल्ला उर्फ बृजमोहन पुत्र मुकेश लोधी और रुचेंद्र पुत्र इंद्रपाल लोधी निवासी ग्राम भाग व मोहर सिंह लोधी निवासी भाग व एक अज्ञात व्यक्ति जो अपना चेहरा मुफलर से बांधे हुए था, दो बाइकों पर सवार होकर आए थे। चारों लोग दुकान के काउंटर पर आकर खड़े हो गए। मोहर सिंह के हाथ में अधिया कट्टा था। इसके बाद कल्ला उर्फ बृजमोहन लोधी और रुचेंद्र लोधी दुकान के अंदर जबरदस्ती घुस आए और मेरी मारपीट करने लगे। मारपीट के बाद दोनों ने एक गले में रखे दस हजार उठा ली और शराब की सोलह बोतलों को भी उठा ली। इसके बाद चारों लोग दोनों बाइक पर सवार होकर भाग गए। इसकी शिकायत पिछोर थाने में दर्ज कराई गई। पिछोर थाना पुलिस ने कल्ला उर्फ बृजमोहन लोधी, रुचेंद्र लोधी, मोहर सिंह लोधी और एक अज्ञात बदमाश के खिलाफ आईपीसी की गंभीर धाराओं में मामला दर्ज किया है।
क्या क्या, क्या नाम है भैया आपका?
पीयूष सवेरे।
अ, आपका ये दुकान पे आप बैठते हैं तो ये नरिया मोहल्ला की दुकान है।
हाँ सर। हाँ सर।
तो क्या कल क्या घटना हुई शाम को?
शाम को आठ साढ़े आठ बजे की बात है, दुकान पे चार बदमाश आए थे।
हम्म,
दुकान में अंदर घुसे आए, पैसे ले गए दस हज़ार रुपये, पंद्रह सोलह बोतल ले गए, मारा पीटी कर गए।
अच्छा अच्छा कौन थे पता है आपको?
कल्लन लोधी।
अच्छा अच्छा।
ये, ये, एक ही का नाम पता है और को नहीं पता।
और संगमैन चार लोग तीन लोग थे।
अच्छा अच्छा और उनके साथ में थे कुछ लोग? कितने लोग थे?
हाँ तीन तीन लोग और थे, चार लोग थे टोटल।
अच्छा क्या मारा पेटी वगैरह की?
हाँ मारा पीटी सर दुकान में।
सेठ जी का ड्राइवर बैठा था।
अच्छा अच्छा।
सेठ जी का ड्राइवर भी बैठा था मेरे साथ में।
अच्छा अच्छा हथियार वगैरह कुछ लिए थे क्या?
अरे भैया। हाँ सर, अधिया यहाँ पे रख दी थी खिड़की पे।
अधिया मतलब क्या पिस्टल कट्टा?
हाँ कट्टे टाइम में ही होता है।
अच्छा अच्छा। तो कब की बात है कितने बजे की बात?
आठ साढ़े आठ बजे की बात है सर।
फिर रिपोर्ट दर्ज कराई तुमने?
हाँ सर।
अच्छा।